इस पॉंसर पाइ नेहरु जी के नित्रत में 955-56 में जो आदोई नीती बना स्टील पॉलिसी बना और देश के अंदर में जो मानका बनी कि मिक्स्ट एकनामिक पॉलिसी अबी होगा और खास का पॉब्लिक सेक्टर के माद़न से देश के अंदर में इंप्लाइमेंट जनरेट करेंगे उस ब्यवस्था को कमजोर करने के लिए उसको चाहते हैं को ठस्ट कर दें खतन कर दें ताकि जदी पॉब्लिक सेक्टर समाप्त हो जागा तो खानगी छेत्र है जो नीजी छेत्र है उसको खुला मौका मिलेगा लूटने का और इस देश के अंदर में मजदूर्वर्ग का जो सासन है इसको धीरे-धीरे कमजोर किया जाएगा हम करते हैं मजदूर्वर्ग का सासन नहीं है पब्लीक सेक्टर होने के बज़े से पब्लीक सेक्टर के अंदर में मजदूर बर कुछ अपने आग को स्वतंत्र महसूस जरूर करता है। इसलिए ऐसे सत्का प्रियूंग करना पड़ता है। यह स्थिति है और उनका जो वह जिंडा था उसे जिंडा पर आ गए। उचाते हैं कि पब्लीक सेक्टर को पहले तो खतम कर दो। और अगर जो नहीं खतम हो रहा जहां तक जहां दिक्तत हो रहा है वहां के मजदूरों का तनखाह को कम करते जाओ। जहीं तनखाह कम नहीं होगा ति इस उखरीदेगा को। कि जब इलक्सन का समय आता है तो उस वक्त कहा जाता है कि तुरत सब होने वाला है। अभी भी हर्ताल है चार-पाइस साथ दिन से आप देख रहा है अख़वार में रोज निकल रहा है। जनवरी में NJCS कमेटीन होगी रीवी जन इस्थिती है यह जो दुन्द है यह जो दुन्द पैदा क्या दारा आपके बीच में उसको समझने क्या सकता है। इसलिए साथ यो आठ जन्वरी का हरताल जिलूरी है ज़िए आप चाहते हैं कि आपका स्वाहिवान जिंदा रहे हैं। इसलिए सेक्टार को भीक देता हैं जिसमें से स्वाहिवान जो दास्वामिक बनाता हैं इसी जो सरकार का जो नीती है नीती का खिलाब में लड़ने के लिए हम लोग ये हरताल का नारा दिया हैं। देश का सारी टीटमेन, ये में सोरके जतना टीटमेन है, हर टीटमेन, जतना भी फेडरेशन है, हर फेडरेशन, ये हर्तल का नारा दिया है, स्वरकार का नीची का खिलाम में मज़दुर को आम जंता को लड़ने के लिए इसी इक कारण है।